Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ ये वाला डिज़ाइन। बहुत ही छोटा छोटा डिज़ाइन है, तीन फंदे और दो लाइन का डिज़ाइन है। Beginners ke liye बहुत ही आसान डिज़ाइन है ये। तो ladies cardigan का डिज़ाइन है ये। Ladies cardigan, ladies jacket, shawl, muffler, किसी भी, भी आप इसको डाल सकते हैं। बहुत ही आसान सा डिज़ाइन है। तो हार्डली तीन फंदे और तीन फंदे और दो लाइन का है, तो आपको तीन फंदे तीन तीन फंदों का आपको मल्टीपल करना है, डिज़ाइन आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो शुरू करते हैं कैसे बनता है ये डिज़ाइन। तो देखिए, सबसे पहली लाइन में आपको दो ही लाइन का डिज़ाइन है। तो देखिए, पहली लाइन में आपको एक फंदा उतारा और दो फंदे उल्टे, धागा आगे किया अपनी तरफ, एक और ये दो, दो फंदे उल्टे। फिर धागा ऐसे पीछे किया, धागा पीछे किया। अब जो ये वाला फंदा है, जो ये फंदा है, इससे पहले यहाँ नीचे इस तरह से जो दिख रहा है गैप, ये जो दिख रहा है, ये वाला जो गैप दिख रहा है, उसमें इस तरह से सिलाई डालनी है और एक फंदा निकालना है। इसको थोड़ा सा लूज रखिएगा क्योंकि जो ये वाला फंदा है वो पीछे से साथ में बुनना है, तो उसमें थोड़ा सा वो टाइट हो जाता है, तो इसलिए इसको लूज रखिए। फिर ये वाला जो फंदा है इसको ऐसे बना लेंगे। फिर से जो साथ में जो इस तरह से गैप दिख रहा है उसमें इस तरह से निडल डाली और एक फंदा बना लिया। तो ये एक फंदे के हमने तीन कर लिए हैं। अब धागा अपनी तरफ किया और ये एक और दो फंदे उल्टे। फिर धागा इस तरह से पीछे किया, फिर से वही जो यहाँ पे गैप दिख रहा है उस पे इस तरह से निडल डाली, धागा लपेटा और एक फंदा बना लिया। फिर जो नेक्स्ट वाला फंदा है उसको हम बना लेंगे इस तरह से। फिर से जो गैप दिख रहा है वहाँ पे इस तरह से फंदा डाला और ये एक फंदा हमने बना लिया। फिर धागा अपनी तरफ किया, अब दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, दो फंदे उल्टे। फिर से धागा पीछे किया, जो ये बगल में इस तरह से गैप दिखेगा, जो फंदा है उससे पहले वाला जो इस तरह से गैप दिख रहा है उसमें इस तरह से निडल डाली, धागा लपेटा और ये निकाल लिया। फिर एक फंदा ऐसे सीधा बना लिया। फिर उसके नेक्स्ट जो गैप दिखेगा उस पर इस तरह से निडल डाली, धागा लपेटा और इस तरह से निकाल लिया। फिर दो फंदे सीधे, एक सॉरी दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे उल्टे। फिर से जो ये धागा पीछे किया, जो गैप दिख रहा है उसमें निडल डाली इस तरह से, निकाल लिया। फिर एक फंदा सीधा बना लिया इस तरह से सीधा बनाया। फिर नेक्स्ट में जो गैप दिख रहा है उसमें निडल डाली, इस तरह से बन गया। फिर धागा आगे किया, एक दो फंदे उल्टे, फिर से वही पूरी लाइन ऐसी करनी है, वही ये डिज़ाइन है। इसमें इस गैप में निडल डाली, इस तरह से एक फंदा बनाया, फिर नेक्स्ट जो फंदा है उसको इस तरह से बना लिया। अब उसके नेक्स्ट जो दिख रहा है गैप उसमें इस तरह से निडल डाली, एक फंदा बनाया और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, और ये लास्ट का फंदा। अब सेकंड वाली जो लाइन है उल्टी साइड की, उसमें देखिए ये पहला फंदा मैंने ऐसी रखा हुआ है तो उसको मैंने निकाल लिया। अब जो दो फंदे हैं वो उल्टे बनेंगे, क्योंकि जो उस साइड जो दो फंदे हैं वो सीधे बनेंगे, एक और ये दो, उस साइड वो उल्टे हैं तो इस साइड वो सीधे आएंगे। अब धागा आगे किया, जो हमने ये तीन फंदे यहाँ पे बनाए हैं, क्योंकि हमने वहाँ फंदे बढ़ाए थे तो इस साइड से एक दो और ये तीन, तीन फंदों को हम साथ में बना लेंगे और उनका एक ही कर देंगे इस तरह से। अब दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, जो उधर से एक दो और तीन, इन तीनों फंदों को हम इस तरह से एक बना लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक दो और ये तीन, तीन फंदों का हम एक कर लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक और ये दो फंदे सीधे बना लिए, फिर धागा अपनी तरफ, फिर एक दो और ये तीन, तीन फंदों का एक कर लेंगे। फिर धागा पीछे, एक दो फंदे सीधे, फिर फिर धागा अपनी तरफ, फिर से वही एक दो और इन तीनों का हम एक कर देंगे। तो जो हमने उधर फंदे जो बढ़ गए थे वो इधर से इक्वल हो जाएंगे और ये दो फंदे उल्टे सीधे, दो फंदे सीधे, फिर धागा, फिर ये लास्ट का फंदा। तो इतना ही करना है। और ये देखिए डिज़ाइन बनता जाता है, ये बहुत ही अच्छा लगता है। लेडीज़ कार्डिगन का ये डिज़ाइन है, सिर्फ दो लाइन और दो तीन फंदों का और दो लाइन का ये डिज़ाइन है। एक बार पहली लाइन से फिर से रिपीट करके बता देती हूँ, फिर से वही करना है। एक फंदा उतारा इस तरह से, दो फंदे उल्टे, एक एक और दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे किया। यहाँ पे जो गैप दिख रहा है इस वाले पे, यहाँ पे नेक्स्ट जो फंदा है उससे पहले जो गैप दिख रहा है उसमें हम सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक फंदा बना लेंगे उसको। फिर ये वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे। उसके बाद जो गैप दिख रहा है उसमें सिलाई डाली, इस तरह से उसको बनाया। तो ये एक फंदा था, उसके दोनों तरफ हमने दो फंदे उठाए तो ये तीन हो गए। धागा अपनी तरफ किया, एक दो, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे किया, फिर से वही यहाँ पे जो गैप दिख रहा है उसको इस तरह से बनाया, फिर ये फंदा सीधा बनाया, फिर ये वाला जो गैप दिख रहा है उसमें नीडल डाली, इसको बनाया। फिर ध्यान रखिए इसको दो बार करना है, एक तो इस फंदे से पहले, एक इस फंदे के बाद। फिर धागा आगे किया और एक और ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे किया, फिर से इस गैप में नीडल डाली, एक फंदा बनाया, फिर इसको ऐसे बना लिया, इसको इस फंदे को। फिर इसके नेक्स्ट जो गैप दिखेगा उसमें नीडल डाली, एक फंदा निकाला, फिर धागा अपनी तरफ किया, एक दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे किया, ये वाले गैप में नीडल डाली, एक फंदा बनाया, फिर नेक्स्ट वाले फंदे को सीधा बनाया, फिर उसके नेक्स्ट जो उसके नेक्स्ट जो गैप दिख रहा है उसमें इस तरह से एक फंदा निकाला, धागा अपनी तरफ किया, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे किया। एक चीज़ ध्यान रखिए कि दो फंदे उल्टे करने के बाद हमें इस वाले गैप में नीडल डालनी है और एक फंदा बनाना है, फिर उसके नेक्स्ट जो फंदा है उसको सीधा बनाना है। अब उसके नेक्स्ट फिर से एक बार फिर से ऐसे ही करना है, नीडल डालनी गैप में और एक फंदा बनाना है, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे और ये लास्ट का फंदा। फिर उल्टी लाइन में जो फंदे हमने उस साइड उल्टे बनाए हैं उनको हम इस साइड से सीधा बनाएंगे, एक और ये दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे। अब एक दो और ये तीन, तीन फंदों को हम यहाँ से इस तरह से एक कर लेंगे।
एक दो और ये तीन, तीन फंदों को यहाँ से इस तरह से एक बना लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक दो और ये तीन, तीन फंदों को यहाँ से इस तरह से एक कर लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक और ये दो फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, पीछे वाली लाइन पूरी ऐसी जाएगी तो इसलिए ये फंद इन फंदों को जो है वो लूज रखिए तो ये जल्दी बन जाएगा। इन तीनों को इस तरह से एक बनाना है तो इसलिए इनको थोड़ा सा लूज करेंगे तो ये इजी हो जाएगा। फिर दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, फिर एक दो और ये तीन, तीन फंदों का एक करना है इस तरह से। फिर धागा पीछे, एक दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, फिर से एक दो और ये तीन, तीन फंदों का एक करना है इस तरह से। धागा पीछे, एक दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और ये लास्ट का फंदा। तो इतने में ही ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। ये देखिए ऐसा दिखता है ये। आप इसको लेडीज़ कार्डिगन पे डाल सकते हैं, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। तो बहुत इजी डिज़ाइन है, बहुत सुंदर भी दिखता है। सिर्फ तीन फंदे और दो लाइन का डिज़ाइन है। Beginners इसको बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो तो वीडियो अगर हेल्पफुल लगा होगा तो उसको लाइक ज़रूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिए मेरे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी इजी और ब्यूटीफुल डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।